किसान भाइयों, आने वाले समय में कई राज्यों के अंदर मतलब किसान मेले आयोजित होने हैं। तो आज अपने इस वीडियो के अंदर जो पूसा के अंदर कृषि विज्ञान मेला जो आयोजित होना है उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताऊंगा कि कब कब वो आयोजित हो रहा है और कहाँ आयोजित हो रहा है। इसके लिए इस वीडियो को थोड़ा सा पूरा लास्ट तक देखें और लास्ट के अंदर वो कॉन्टैक्ट नंबर भी दे रखा है जहाँ पे अपने लोग किसी भी सुविधा के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अपने लोग। तो इस साल जो पूसा कृषि विज्ञान मेला है इसके दौरान क्या है कि जो फार्मर अवार्ड दिए जाते हैं, जैसे मान लो फार्मर इनोवेटिव फार्मर अवार्ड हो गया और फेलो फार्मर अवार्ड दिया जाता है, तो ये इस साल भी दिया जाएगा। उसके अंदर जो छः तारीख लास्ट थी वो फार्म भरने की, वो भी जा चुकी है। और ये जो मेला रहेगा दो से लेकर चार मार्च के दौरान ये मेला तीन दिन चलेगा। तो इसके अंदर जो मेन क्या क्या मतलब मेले के आकर्षण रहेंगे, उसके अंदर क्या है कि रबी फसलों की जो उत्पादन तकनीक है उसके ऊपर एक लाइव प्रदर्शन वहाँ पे किया जाएगा। सब्जियों और फूलों की जो खेती है उसके ऊपर क्या किस टेक्नोलॉजी से अपने लोग जा सकते हैं उसके बारे में वहाँ रहेगा। आईसीआर और निजी कंपनियों द्वारा जो कृषि उपकरण है और मशीनरी का प्रदर्शन और बिक्री का वहाँ पे आयोजन रहेगा, जो मुख्य का मुख्य मेले का आकर्षण रहेगा। सार्वजनिक और निजी संगठनों द्वारा फसलों, पौधों और पौधों के बीजों की बिक्री का वहाँ पे रहेगा। मुफ्त मिट्टी और पानी परीक्षण की सुविधा इस मेले में रहेगा। तो ये मेन चीज़ मतलब इस मेले के जो आकर्षण है वो ये रहेंगे। और इसके अलावा यदि हम और बात करें कि इस मेले के अंदर क्या रहने वाला है, इसके साथ साथ कुशल जल उपयोग के लिए सिंचाई टेक्नोलॉजी जो है मतलब इरिगेशन टेक्नोलॉजी उस पर वहाँ पे मतलब वो देखने को मिलेगा। किसानों के उत्पादों का प्रदर्शन और बिक्री उसका वहाँ पे रहेगा, स्टॉल रहेगा। किसान गोष्ठी रहेगी वहाँ पे। कृषि साहित्य का निःशुल्क वितरण रहेगा। जो अभिनव किसानों की बैठक और उनका सम्मान, ये जो चीज़ है वो वहाँ पे रहेगा। नेशनल फ्लावर शो यानी कि फूलों की खेती उसका वहाँ पे रहेगा। और किसानों के ठहरने के लिए निःशुल्क जो है वो व्यवस्था रहेगी। ये सारी चीज़ें वहाँ पे मतलब इस मेले के दौरान रहेगी। तो इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि लास्ट के अंदर कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है जहाँ पे अपने लोग इन सभी चीज़ों के बारे में अपने लोग जानकारी ले सकते हैं। इसके अलावा इस मेले के अंदर जो मुख्य फोकस रहेगा, किन चीज़ों पे मुख्य फोकस रहेगा, तो मुख्य जो फोकस है वो आप ये मान के चलो कि कृषि मेले में स्मार्ट और ऑर्गेनिक फार्मिंग पे जो है वो फोकस रहेगा। hydroponics और वर्टिकल खेती है इसके बारे में किसान उत्पादन उत्पादक संगठन यानी एफपीओ जिनको अपने लोग बोलते हैं उसके उस पर मुख्य फोकस फोकस रहेगा। जैविक और प्राकृतिक खेती, कृषि उत्पाद के निर्यात में वृद्धि पर मुख्य फोकस होगा।
इसके अलावा जो मेन फोकस रहेगा वो रहेगा कि खेती में drone तकनीक और साधनों को कैसे अपनाया जाए, यानी कि खेत के अंदर जो drone की तकनीक है स्प्रे करने की, उस टेक्नोलॉजी के बारे में वहाँ पे बात की जाएगी और इसकी पूरी संपूर्ण जानकारी इस मेले के अंदर दी जाएगी और प्रदर्शनियाँ भी दिखाई जाएगी। तो किसान भाइयों, ये मेला बहुत इम्पोर्टेंट है अपने लिए, बहुत महत्वपूर्ण है अपने लोगों के लिए। इस मेले के अंदर अपने लोगों को पहुँच के अपने को कृषि संबंधित सारी जानकारी मतलब लेनी चाहिए। तो इसका जो मेला स्थल रहेगा वो मेला ग्राउंड भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली, ये मेला ग्राउंड जो है आ, मतलब भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान का, वो इसका मेला स्थल रहेगा। इसके साथ साथ अपने कांटेक्ट कर सकते हैं। ये जो मेला रहेगा ये दो से लेके चार मार्च तीन दिन तक चलेगा। यहाँ वेबसाइट भी दी हुई है, उस वेबसाइट पे जाके अपने लोग मतलब कोई भी हेल्प ले सकते हैं। उसके अलावा जो पूसा का हेल्पलाइन नंबर है one eight double zero one one eight nine eight nine, इस नंबर पे आप कॉल भी करके अपनी सुविधा अनुसार कोई भी बात अपने लोग कर सकते हैं। इसके साथ साथ ये जो कॉन्टैक्ट नंबर कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिए हुए हैं, ये अपना कोई भी स्टॉल बुकिंग करानी है या मेले से संबंधित कोई भी वार्तालाप करनी है तो इन दिए हुए नंबरों पे आप लोग आ, मतलब संपर्क कर सकते हो। जो संबंधित अधिकारी है उससे बातचीत करके आप लोग मेले से संबंधित कोई भी बात यहाँ पे कर सकते हो। तो किसान भाइयों ज़रूर जाओ, इस मेले को देखने लायक है ये मेला, पूरा कृषि से संबंधित है, अपने को जाना चाहिए। तो ये मेन सूचना है कि ये जो पूसा का जो कृषि विज्ञान मेला है कब आयोजित है और कहाँ आयोजित होना है और इसमें क्या-क्या मुख्य आकर्षण रहेंगे। तो मेरी तरफ से इतना ही और जय जवान जय किसान।